अब हम शुरू करते हैं एक्सराइस फोर सी फिर्स्ट क्वेस्टिन है दे प्रेजंट वाल्यू ओफ अनुविटी और रूपीज 3,000 फोर 15 यह आट 4.5% पर अनुम कंपाउड इंट्रेस्ट इस तो अभी हम यहां पर फाइंड करेंगे प्रेजंट वाल्यू अनुविटी की अब अनुविटी है 3,000 रूपीज पहले हम डेटा लिख लेते हैं अब प्रेजंट वाल्यू को हम डिनोट करते हैं वी से तो यह हमें अप्टेन करनी है वाल्यू और जो इंस्टॉल्मेंट है जो अनुविटी हम भर रहे है वह है 3,000 रूपीज इंस्टॉल्मेंट को हम डिनोट करते हैं तो हमारा इंस्टॉल्मेंट है रूपीज 3,000 अज्यूम करेंगे कि यह पर अनुम है जो पीरियट दिया है इं वह है 15 यह एक 4.5% तो रेट अब इंट्रेस्ट है 4.5% पर अनुम अब इसमें से हमें i की वैल्यू मिल जाएगी i होता है r डिवाइड बाइ तो यह हो जाएगा 0.045 अब तो V का अगर आपको formula याद होगा वो है A into 1 minus 1 plus I raised to minus N divided by I, correct? तो A की value है 3000, 1 minus 1 plus I, मलब 1 plus 0.045, यह हो जाएगा 1.045 raised to minus N, यानि raised to minus 15 divided by I, I is 0.045, correct? अब इसे हम calculator पर कैसे कर सकते हैं, देखिए तो पहले हम calculate करेंगे 1.045 raised to 15, so 1.045 into, अब यह equal to करते जाएगे 16th step तक तो यह 16th step आगया, तो यह आपको value मिलती है 1.045 raised to 15 बड़ हमें value चाहिए raised to minus 15, तो हमें अगर reciprocal करना है, तो हम divide and equal to की दबाएगे, correct? यह एक बार वापस दिखा देता हूँ, 1.045 into, इसको equal to कीजिए 16th step तक, तो यह आपको value मिल जाएगी raised to 15 की, और अगर आपको raised to minus 15 चाहिए, यह उसका reciprocal कर, तो आप divide and equal to की प्रेस कर दीजिए, तो इसका value आजाता है 0.51672, correct? अब इसमें से आप 1 subtract कर दीजिए, so minus 1, लेकिन subtraction हमने उल्टा किया है, इसलिए answer negative आ रहा है, तो यह negative sign को हटाने के लिए, अब यह plus minus की दबादीजिए, तो यह जो difference मिला आपको, वो है 0.483279, correct? इस difference को आप multiply करेंगे 3000 से, so multiply by 3000, correct? और finally इसको divide करना है, 0.045, so 0.045, so आपको value मिल जाती है, 32218, 32218, 0.637, अब इसके closest जो answer है, रदर exact answer दिया हुआ है, option B में, so please remember, आपको पहले 1.045 raise to 15 ढूणना है, so 1.045 into, फिर आप 16th step तक equal to, press करें, तो यह आपको raise to क्या मिला? 15, बढ़ हमें चाहिए minus 15, so divide and equal to, यह value मिल गई, अब subtract 1 कीजिए, so minus 1, लेकिन सा fraction उल्टा हुआ है, इसलिए negative आया है, तो यह हटा देते है negative sign, अब यह difference मिल गया, इसको into 3000, so multiply by 3000, और आखिर में, divide by 0.045, so इस तरीके से आप calculator पर ही direct values calculate कर सकते हैं, तो यह हो गया सबसे पहला question, अब बढ़ते हैं question number 2 की ओर, अब question 2 है, the amount of annuity certain of rupees 150 for 12 years at 3.5%, अब amount of annuity पूछा है, यानि की accumulated value, जिसे हम denote करते हैं ANI, और annuity कितने की है 150, तो आप जो इंस्टाल्मेंट भर रहे हैं, वो है 150, अगेन हम 150 अजिम करेंगे, per annum हम pay कर रहे हैं, for 12 years, मतलब N is equal to 12 years, और rate of interest है 3.5% per annum, जिसको हम convert कर देंगे I में, अब I है R divided by 100, which would be 0.035, अब ANI का जो formula है, वो है A into 1 plus I raised to N minus 1 divided by I, अब substitute करते हैं, इंस्टाल्मेंट है 150, 1 plus I मतलब 1 plus 0.035, तो यह जाएगा 1.035 raised to N, N is 12, minus 1, और अखिर में divide by 0.035, तो पहले यह पार्ट calculate कर देते हैं, तो, करेंगे, 0.035 से, 0.035, और आपको value मिलती है, 2190, 2190, 0.29, अब इसके closest में, option आता है A, इस तरीके से आप यह दो questions solve कर सकते हैं, right, question number 1 and question 2, okay, let us begin with question 3, a loan of rupees 10,000 is to be paid back in 30 equal installments, the amount of each installment to cover the principal at 4% per annum compound interest is, अब यहां पर एक सबसे important word दिया है loan, right, तो अगर आपको याद होगा, loan मतलब की present value, तो आपने loan लिया हुआ है 10,000 का, यानि की जो present value है V, right, उसकी value है 10,000, so the present value is 10,000, आपको payback करना है इसे 30 equal installments में, यानि की n की जो value है वो है 30, the amount of each installment, यानि की आप कितना installment का amount pay करोगे, right, यह payback करने के लिए, यानि की आपको annuity ढूनना है, that is A, और rate of interest है 4% per annum, that is R is equal to 4% per annum, तो इसमें से हमें मिल जाएगी I की value, जो है R upon 100, तो यह हो जाएगा 0.04, correct, अब हम formula यूस करते है V का, so V is equal to, A into, 1 minus, 1 plus I, raised to minus N, divided by I, अब substitute करते हैं हम values, so V है 10,000, correct, A हमें find out करना है, 1 minus 1 plus I, 1 plus I हो जाएगा 1.04, so 1.04, raised to minus 30, divided by I, I है 0.04, correct, अब इसे हम यहाँ पर multiply करते हैं, 0.04 को into 10,000 करते हैं, so 0.04 multiplied by 10,000, तो यह हो जाता है, so 400 is equal to, A into, अब यह value हमें calculate करनी है, right, so पहले 1.04, raised to 30, find करेंगे हम, so 1.04, into, अब equal to करना है, आपको 31 steps तक, so 31 steps पे, आपको देखेंगे, क्या answer मिलता है, so 3.24, एप्रोक्स, लेकर हमें चाहिए, minus 30, so divide, equal to, तो यह आजाता है, 0.308, अब इसका difference हम लेंगे, 1 के साथ, so minus 1, right, अभी negative sign हम हटा देते हैं, तो इसका एप्रोक्स answer आजाता है, 0.6916, right, बट हमें A की value चाहिए, तो अब हम क्या करेंगे, divide by 400, so divide by 400, लेकिन हमने division reverse किया है, correct, हमें करना था, 400 divided by 0.69, लेकिन हमने क्या किया है, 0.69 divided by 400, तो अगर हमें इसे reciprocal करना है, तो एक ही आसान तरीका है, अब divide and equal to key दबा दीजे, तो आपका reciprocal होके value मिल जाएगा, so आपको एक ही value मिलती है, 578.3, तो यह आपका installment रहेगा, अब इसके closest में जो answer है, वो है C, right, अब प्रसीड करते हैं, question no.4 से, इसमें A दिया हुआ है 1200, यानि कि installment है 1200, period है 12 years, और I अलड़ी दिया हुआ है 0.08, आपको find करना है V, V यानि कि present value, so फिर से, वही V का हम formula यूज़ करेंगे, V is equal to A into 1-1 plus I, raised to minus N, divided by I, अब इसमें A की value है 1200, so 1200, 1-1 plus I, I है 0.08, plus 1 करेंगे, तो यह हो जाएगा, 1.08, raised to minus N, N है 12, तो यहां पर आजाएगा, minus 12, divided by I, I, I is 0.08, अब फिर से, हम पहले यह value calculate करेंगे, 1.08, लेकिन पहले, raised to 12, so 1.08, into, अब equal to करना है आपको 13th step तक, तो यह 2.5 value आ रही है, raised to 12, but मुझे minus 12 चाहिए, correct, so अगर मैं raised to, minus 12, obtained करना चाहता हूं, so I'll do the divide and equal to key, यह press कर दिया, फिर subtract 1 करेंगे, so minus 1, अब subtract 1 किया मैंने, लेकिन reverse order में, तो यह minus sign मुझे मिला, उसे हटा देता हूं, plus minus की दबा के, तो यह जो difference मिला, वो है 0.602, इस difference को हम multiply करेंगे, 1200 के साथ, so into 1200, and finally divide by 0.08, so divide by 0.08, तो आपको जो value आएगी, वो है 9043.29, अब यह एक भी option के साथ, match नहीं हो रही है, यह एकदम close by भी नहीं है, इसे लिए इसका answer रहेगा, option D, that is none of these, तो यह calculation में quickly आपको समझा देता हूं, पहले 1.08 raise to 12, 1.08 into, फिर raise to 12 चाहिए तो आपको answer मिलेगा 13th step पे, तो यह 2.5 something मिलेगा आपको, फिर raise to minus 12 अगर करना है, so divide and equal to, correct तो 0.39 इसकी value आ गई, अब subtract 1 कीजिए, so minus 1, लेकिन हमने ultra subtraction किया है, तो negative answer हटाने के लिए, यह minus key दबा दीजिए, plus minus key, तो यह हो गया, 0.6028 into 1200, right, and finally divide by 0.08, so you get the same answer, 9043.29 अज़गर अजयüz